ये किसे विद्यार्थी नों ये प्रॉब्लम आ रही है कि अब्जेक्शन किस तरह रेज करने हैं लिखने हैं एनलाइज करने हैं उसलिए वीडियो है तुसी अपने कॉश्चन नू जिनना ने ता पेज जया है मुबारक है उना पतावक मैं एनलाइज जिनने हो गया उकरके वीडियो नेक्स्ट वीडियो पादिनना हां पर इसनों लिखना कि में है ओ मैं लिखके तो अदे सामने पेश कर रहे हैं इस दी जे कहोगे तुसी कॉपी तो अनू जा डिस्क्रिप्शन बॉक्स विच जा फिर तानू टेलीग्राम लर्न टू एक्चॉलाइज ते पेज द अधिको एस अनू पता है कि अब्जेक्शन उससे ने करने हैं जिसने मेनत किती सी जिसने मेनत नहीं सी किती जिस दा तुक्का लग गया और उना दा रौंग अंसर ते इदर तुक्का मिलके राइट बन गया ए इनजस्टेस है तो मेनत किती सी उना लिख पहली लाइन है बा अन्सर पुट इंदे अंजसर की आर रौंग विच डिस्टरब लार्ज नंबर ओफ केंडिएट्स हूँ डेडिकेटली प्रपेर्ट फॉर एग्जामीनिशन एलाइन लिखी जा सकती है इससे तरह लिखी जा सकती है इस विच कोई एर लग दिया है तुसी ठीक कर सकती हो ज पहला सेल्फ कॉंट्राडिक्शन है कि कॉश्चन कुछ ने पिछली बार जो गुर्णानक देव युनिवस्टी ने कॉश्चन पुछे लेकिन ओधो जवाब एक ही कॉश्चन ने जहां मिलिया है मैं सिर्फ टीचिंग पोटाइंशन है देख्या है बाकि जो तुसी बख्क जड़ा है वो शायद बिल्कुल जड़ा मिलदा नहीं है लाजिकल नहीं है ओ है सो सेल्फ ना कॉंट्रेटिक्शन है कि एक इतना हो सग्दा है कि पिछली बार रोस्दा जवाब है जी होन जवाब बदल गया है सब्जेक्टिविटी है इस दे बेस ते 100% हो चेंज होएगा जड़ा कंटरेक्शन विद फंडामेंटल थीओरीज एंड स्कूल्स अफ लर्निंग फंडामेंटल थीओरीज लर्निंग दिया तुझी बीड़ेड एमेड डीलेड विच पढ़नियां भी है में जो स्कूल ऑफ थौट एक इस विजम सोशल कंस्टुक्तिविजम जैसनों किता जन्दा है ते टीचिंग लर्निंग प्रोसेस नों अज साड़ा नैशनल करीकूल फ्रेवर्क नाइंटी ट्वंटी ट्वंटी एनीप ट्वंटी ट्वंटी उसनों फॉलो करने लिकें देने इवन वर्ल्ड दियां अडवांस कंट्रियां जिडियां ने उना दे विच सोशल कंस्ट्रक्टिविजम फोकस हो रहा है उसनों यूज किता जा रहा है तो थियोरी पुसित नहीं जान दे लेकिन ओना दे कॉश्चिन कड़के अलग तो लिखते थे कहने के फंडमेंटल थियोरी दे खिलाफ आंसर जा रहे ने अगे मैं इना दी वर्डिंग भी लिख आजाम कॉस्टन कुछ कुछ कॉश्टन ने जहें मिलेने जहें दे विच्व यूजी सी दे दोजार नौदा दोसार तेरह दे यूजी सी ने तो कॉश्चिन पाई ने ने चलिए उदी आंसर के रिलीज किती है ते वो गूगल ते तुसी सर्च बारों मिल जाएगी तो उद गलति लग गई है थर्वाइस एदन गलतियां नीए हो सकते हैं Contradiction with the National Education Policy National Education Policy Creative Thinking नो प्रभोट करन ली क्या गया है ज़द की ओक्वेंस जड़ा जिसने एक बुक जो फॉलो कर करके जिस स्टूडेंट में जो सॉल्व करीती है प्रप्रपलम teacher ते book नालो नमे method नालो solve कर ली है problem नमे तरीके देना नमे तरीके ना solve करना मतलब है कि creative thinker है creative thinking नो बार बार new education policy ने अपने documents लिख्या है कि promote करना है दो होर है critical thinking and problem solving तो ओ question विच ए answer के बच्चे नो होर books दितियां जानगे होर information resource दिते जानगे तहां जो ओधी creative thinking divergent thinking or develop होए तो यह उसदे विरुद जा रहे ने question contradiction with the NPST national professional standard of teaching particularly question जड़ा teaching की है profession है service है okay so is the detail जवाब भी ना question है लग लग मिलंगे so NPST national policy of education दे बेशते ही बन रही है और कि यह दा लग की है national professional standard for teacher ओदे विच डिसकस की किता गया है teaching as a profession ओव कोश्चन दे विच मैं discuss करांगा अगे तुसी लिखना है ब्रॉड देते ने इना तुसी खुद आनलाइज कर सकते हो मैं self-contradiction यह पहरा है self-contradiction दा ओके यह थी मैं question दिगाल नहीं किती question अगे list जाएगी एनना भी तुसी लिखके दे दे ओ उनना नूँ पता लग जाएगा के गडबड है second point है some of the questions are compared with the UGC net exams conducted in different years and answer key does not match with the these and secure the answer a doosra UGC net wali contradiction are some learner also analyze the fundamental theories like constructivism social constructivism which are worldwide accepted and change the educational system of many advanced country like finland this name American over pictures heard that the education system on anarchy apply kita has social constructivism sada national curriculum framework national policies even pichla national curriculum framework social constructivism these schools of learning schools of learning behaviorism constructivism ith constructivism focus किता जा रहा है तुसी बीयर्ड विचे पढ़ोगे सारा कुछ these schools of learning talk about facilitation of learning एक ही केंदे ने के facilitate किता जावे learning नो यह उत्ते वो wrong option किती हुई है जित्थे उननाने क्या है कि question है कि teacher will help to facilitate teacher will analyze his own teaching for facilitating learning process तो facilitator teacher नो क्या जानदा है नाम भी change कर रहे है constructivism दा सुझेस्ट किता हुए ने है कि उसनने help करनी है रिसोर्स प्रोवाइड करने हैं सो बच्चा खुद सोचेगा कम करेगा खुद नौलज नो बनावेगा इस तरह दिये philosophy ते psychology है सो फेजिलिटेशन आफ लनिंग चाइल्ड सेंटर्ड लर्निंग नो क्या जा रहे हैं अच्छा यह अथॉर्टेरियर्यंट टीचिंग वला करनी है स्पिडिट ओफ कोपरेशन एग जिड़ा प्रशन है स्पिरिट ऑफ कोपरेशन और मेरे खल स्कूल स्पोर्स मेंशिप वाला है तुसी तुसी फेर्मेस डेवल्प करनी है कि बच्चा रूल्स नूँ फॉलो करे रूल नू समझे और कोपरेटिव जादा होवे जा कॉंपिटेटिव निनी नो डाउड कॉंपिटेटिवनेस वी स् मुआ इस के ब्लूमेनेट कॉपरेशन नहीं करनी है क्या के रूपके नूस्ते वी साुपरेशनाар नहीं कुए क्योंिकल करना फैमिली मिल के कम करें के विरोज कम करें यार यह पुछ ना लिया गल्ला डिवल्प्मेंट ऑफ क्रिटिकल थिंकिंग ग्रेटिव थिंकिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग ए जो स्कूल्स ऑफ जड़े लनिंग है उना ना कॉंट्रडिक्शन दा पॉइंट है और यह जड़ी ऑफ एंद गल्थ प्लाइब हो गया इन निव एजुकेशन पॉलसी 2020 ओ जडियां गल्ला हां 2020 पॉलसी सेम कहीं गहीं है इस तो वद धी कहीं हैं गहीं है सो इथे कॉंटरिक्शन ओफ पॉलसी नल हो गया द्राफ्ट और नैशनल प्रफेशनल स्टेंडर ऑफ टीचर देखू खुद ही कहा रहा है द्राफ्ट इटमीन नैशनल स्टेंडर पॉर टीचर इटमीन ओनों प्रफेशन समझा गया है NPST suggest by new education policy also sport the correct answer which are not matching with the answer key then how the answer which are narrow for teaching learning process which are emphasizing transmission constructivism the old teacher centered approach are mentioned as correct in answer key following are the MCQ question with the individual justifications of correct answer you are humbly request to analyze the answer key and provide if you are provide the correct objective comma आएगा थे provide the correct and objective answer key ठीक है नीचे तुसी हो question लिख सकते हो जयो हो दी को justification लिख सकते हो मैं question wise justification evidence research evidence यह दिने wording लिख के तो नो next video वीच पादेना हां thank you